रोटी उसी को मिलती है जिसको भूख होती है, जॉब उसी को मिलता है जिसको नीड होती है। Finance Ka Gyan, finance Ka Gyan.
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Finance Ka Gyan और आज मैं आपको बताऊंगा अलाउंस ट्रैवलिंग क्रेडिट क्या क्या मिलता है एज ए एग्जीक्यूटिव को और एज ए finance company में जॉब करने वाले एनी एम्प्लॉय को। ठीक है, <clears throat> salary और incentive के अलावा भी फाइनेंस में बहुत सारे पैसे आपको अलाउंस मिलेंगे और उस पर उपयोग कैसे करना है मैं आपको पूरा डिटेल में आज की वीडियो में बता देता हूँ। ठीक है, देखिए आप फील्ड पे जा रहे हैं, ठीक है, जब आप फील्ड पे जा रहे हैं, अगर 50 किलोमीटर के ऊपर गए हैं, ठीक है, या फिर आप 100 किलोमीटर के ऊपर गए हैं जहां आपको हाल्टिंग करना है, ठीक है, तो होटल का पूरा पैसा कंपनी देगी, लेकिन आपको लगाना पड़ेगा। बाद में अगले जब आएंगे आपको तो वो कंपनी आपसे आपको मिल जाएगा। अब आपको, आपका प्रश्न होगा सर हम कितने तक होटल में रुक सकते हैं, कितने तक क्या कर सकते हैं, कितने तक खाना खा सकते हैं, कितने तक घूम सकते हैं, है ना। तो सीधा बात है भाई, आपको <clears throat> होटल में आप एसी वाले होटल में रुक सकते हैं। इवन आप चार हज़ार पाँच हज़ार रुपया के होटल में आराम से रुक सकते हैं एज ए एग्जीक्यूटिव। ठीक है, बीएम है तो उससे बड़ा, और जितने भी सीनियर्स हैं उनको और बड़े। ठीक है, प्लस आपको ट्रैवलिंग के बाइक का <clears throat> आपको जो पेट्रोल का मिल रहा है, लेकिन आपको उस समय ब-, ट्रैवलिंग का पेट्रोल करना भी अलग से आपको कंपनी देगी अगर आप वहाँ पर जाके दिखाएंगे। इसलिए आपको पेट्रोल का सबको बिल रखना पड़ेगा, आपको सबूत देना पड़ेगा कि भाई मैंने गया था यहाँ पर, इससे कलेक्शन करके लाया, <clears throat> 100 किलोमीटर गया था, 150 गया था, 200 गया था, कुछ नहीं। आपको फॉर्म मिल-, मिलेगा, उसका अलाउंस का फॉर्म होता है, उसमें आपको भर के लिखना पड़ता है, उसमें सब लिख रहता है आपने क्या किया। प्लस खाना, आप सुबह नाश्ता, आप दिन में 3 टाइम खाना खाइए ना, कोई दिक्कत नहीं है। सब नाश्ता, दिन का खाना, शाम का नाश्ता, फिर रात को खाना, है ना, यही होगा, है। अब पीना खाना नहीं है उसमें नहीं, नहीं रहता है, लेकिन उसका अगर आप वहाँ पर फूड बिल बना सकते हैं, आप वो भी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। फूड बिल आप जैसे कर लिया आपने, ठीक है, उसका फूड बिल अगर वो दे देता है तो ड्रिंक वाला बिल नहीं लगता भाई, है वो मान लीजिए करना ही मत ऐसा, उसको फूड बिल, बिल दे दीजिए, वो उनके पास बिल रहता है भाई। किसी होटल में जाएंगे तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ लोग यही करने जाते हैं, ठीक है, वहाँ कुछ लोग खाना खाने भी जाते हैं, तो <clears throat> जो food bill, clear food bill रहेगा उसको आप देंगे तो वो पास हो जाएगा। ठीक है, रही बात फ़्लाइट और ट्रेन में आप क्या कर सकते हैं, ठीक है, फ़्लाइट में देखिए हर रिलेशनशिप ऑफिसर को एसी में जाना अलाउ है, थर्ड एसी में, ठीक है, सेकंड में नहीं है, थर्ड एसी में जाना अलाउ है। और बी एम एम तो फर्स्ट एसी में आराम से ट्रैवल कर सकते हैं, इवन फ्लाइट से भी वो ट्रैवल कर सकते हैं अगर अर्जेंट रहा तो।
कंपनी ने अर्जेंट बुलाया है तो आप कर सकते हो, ठीक है। लेकिन फ़्लाइट की ज़रूरत पड़ती नहीं क्योंकि आप स्टेट वाइज है ना, तो ट्रेन में ज़्यादा ईजी पड़ जाएगा आपको, ठीक है, ठीक है। या पर्सनल आप गाड़ी कर सकते हैं तो वो, लेकिन बी एम एम के लिए एज ए एग्जीक्यूटिव आपको वो बस का देगी या ट्रेन का देगी, जैसा आपको एरिया ला रहा होगा, आप एसी बस वस कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। फ़्लाइट अगर आपको रीजनल ऑफिस में कुछ काम है आपको बढ़े तो आप ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, पास हो जाता है। लेकिन क्या ये जो बैक ऑफिस वाले होते हैं ना, ये बड़े बेकार होते हैं, ये नहीं पास करना चाहते, चाहते नहीं, इनको हिम्मत नहीं है और इनको चिढ़ भी होती है। <clears throat> मेरे कई बार ऐसा वो पंगा हो गया <clears throat> कि मैं गया कभी टूर पे, ठीक है, मैं डाल दिया, पिक्चर देखा, मशीने में गया, ऐसे करके बिल बना दिया। जैसे तीन दिन का मैं टूर किया, ठीक है, मैंने सात आठ हज़ार रुपये बना के दे दिया, वो डाल नहीं रहा है बैक ऑफिस वाला, नहीं इतना कैसे हो गया, अरे तुमको क्या करना है, तुम भेजो ना यार, तुम दोगे पैसा, नहीं इतना होता नहीं है, तुम एसी में क्यों चले गए, तुम एसी होटल में क्यों रुक गए, अरे तेरे को क्या करना है भाई, लिखा है ना किसमें रुका है, एसी नॉन एसी सब लिखा है, बिल दे रहा हूँ तेरे को ना, ये तुम बिल तो फर्जी बना रहे, तेरे बाप का कुछ जा रहा है कि फर्जी बना के तू डालना उसको। <coughs> तू डाला। <coughs> इवन उसने तीन बजे मेरे अलाउंस को डाला, <coughs> करीब पाँच बजे मेरा अकाउंट में पैसा आ गया, मैं दिखाया उसको, तब भी नहीं मानते इन लोग, ठीक है। तो ये बैक ऑफिस की कमजोरी है, इसमें बीएम को बोलना चाहिए, ठीक है, लेकिन सब अपना अपना रखते हैं। लेकिन आप अपने ऑफिस के हिसाब से देखिए कौन क्या मैं ट्रैवल कर रहा है। अगर, अगर आपके सीनियर खुद ही वैसा नहीं करते तो आप करेंगे तो फिर बोलेंगे आपको, आपका अलाउंस पास हो जाएगा, लेकिन भेजेगा ही नहीं वो अलाउंस, है ना। तो यहाँ पर आपको दिक्कत पड़ जाता है। बाकी ऐसे आप खाने पीने में कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा भी थोड़ा होता सब है, लेकिन देते इन लोग नहीं है, ठीक है। <clears throat> बाकी आप अगर टूर ट्रेवल्स कर रहे हैं और कंपनी काम से गए हुए हैं तो आपको सब कुछ फ्री है, ठीक है, आपका एक पैसा नहीं लगना, लेकिन सबका बिल चाहिए। ऑटो में ट्रेवल किया, अब उसका बिल कैसे हम करेंगे, तो वो भी कुछ एडजस्ट कीजिए, ऑटो वाले का साइन लीजिए पेपर पे, हाँ है ना, <clears throat> कि भाई इतना वो हुआ इतना, और फ्री फिल्म देखा तो उसका टिकट होगा, कहीं रुके तो उसका टिकट होगा, कुछ म्यूज़ियम चल दिए उसका टिकट होगा, सब बिल वाइज आप दे देंगे तो वहाँ से पास हो जाएगा, ठीक है। अब बिल वाइज नहीं रहेगा तो एक का पैसा पास नहीं होने वाला, हो जाता है बिल। अब आदमी टूर पे गया है तो कहीं ना कहीं अब हर चीज़ का बिल थोड़ा लेगा आदमी, तो ये ऐसे अलाउंस बहुत मिलते हैं, ठीक है। आप 50 किलोमीटर के ऊपर चले गए, आप समझ लो आपका अलाउंस चालू हो गया, आपका बैक ऑफिस अच्छा रहा, आपको बात करना अच्छा है, आप प्लस आपका वर्किंग भी अच्छा होना चाहिए, ठीक है। अब कंपनी के पुराने एम्प्लॉय, अब नए नए ज्वाइन कर लिया, अब दो मंथ नहीं हुआ है, आपने फाइल ही नहीं की है और टूर पर निकल गया और पाँच छः छः हज़ार का बिल पेल दिए तो थोड़ा असकर लगेगा, है ना। आप कर रहे हैं वर्किंग, आपको काम दिख रहा है, हाँ फलना तो हो जाता है, ऐसा कुछ नहीं भी करने से भी हो जाता है, लेकिन ये देते नहीं, ठीक है। <clears throat> तो बाहर गए तो पूरा आपको मिलेगा, ऊपर से आपको salary और incentive के अलावा आपको जो मिलता है वो ऊपर से मिल जाता है, ठीक है। आपको ये अंदर से मांगने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जितने भी आपकी salary बनती है वो हाउस रेंट, इंश्योरेंस, इंश्योरेंस के साथ में salary बनती है, ठीक है, उसमें सब आता है, salary में, salary में ही वो इंक्लूड होती है, ठीक है। लेकिन आप निकालना चाहें तो ऊपर से निकाल सकते हैं, लेकिन करने से पहले कुछ भी सोच लेना गलत है। और मेरा चैनल इस बात को नहीं बोलता कि आप ये सब काम करें, लेकिन सब करते हैं, ठीक है, हमने भी किया है, मैं क्या बोलूँ, ठीक है, मैं आपको, ठीक है। तो होप आप समझ सकते हैं आपको क्या करना है, और ऐसा कुछ भी मत करना कि आप परेशानी में फंसे और किसी से भी पैसा लेते हैं तो बता दिया करें। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, फ़ोन जाता है हर आदमी के पास में कि फलाना व्यक्ति आया था, कुछ लिया, कुछ किया, कुछ वो ज़रूर पूछेगा बैक ऑफिस वाला, जब वो फ़ोन करेगा, कस्टमर कॉलिंग करेगा तो पूछेगा आप कुछ एक्स्ट्रा पैसा लिया फलाना, मेरे पास भी फंस गया था, बहुत सब फंसा, कुछ होता है। लेकिन प्रॉब्लम अगर आपसे परिचय ऑफिस में अच्छे संबंध अच्छे हैं तो हो जाता है, ये तो बहुत बड़ा हो सकता है। कई लोगों को जॉब होगा, मैंने कई सब्सक्राइबर जॉब लग गया जो पैसा ले लिए। मैं, मैं उनको बोलता हूँ पहले कस्टमर को बता दिया करो सर ये मैं अलग ले रहा हूँ, फ़ोन आएगा आपके पास में, आप इसको इनकार कर देना, झूठ बोल देना, आप आप झूठे हो बोल देना, मतलब इस बारे में मत बताना, हर कस्टमर मान जाता है यार, आप पैसे दे रहे हो ना, मान जाता है। तो रिस्की काम मत करो, हो सके तो आप ये काम मत करो अगर नहीं आता है तो, क्योंकि सबके बस की बात नहीं है ये सब निकालना, ठीक है। वो बहुत कम हमारे जैसे लोग ही निकाल सकते हैं, आप भी निकाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा पैशन और थोड़ा वर्क और थोड़ा बी एम एम का सपोर्ट रहे तो इसके लिए आपको वर्क करना पड़ेगा और अपना काम दिखाओगे तो एडजस्ट हो जाता है, ठीक है। होप आपको ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर सकते हैं, और मिलते हैं ऐसी वीडियो में कल। तो मिलते हैं कल एक बेहतर वीडियो में, तब तक बाय बाय, शुक्रिया और शब खैर मेरे दोस्त।